आप सभी को रामनवमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय सिया राम, राधे राधे एवरीवन। आज की वीडियो में मैं आपको रामनवमी की बहुत ही सरल पूजा विधि बताऊंगी। देखिए, चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को श्री रामचंद्र जी के जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसे रामनवमी के नाम से भी जाना जाता है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि रामनवमी के दिन हमें पूजन कैसे करना है। देखिए, रामनवमी के दिन आप 10-11 बजे तक भी आराम से पूजन कर सकते हैं। सुबह हम स्नान कर लेंगे, उसके बाद आप अपने घर के मंदिर में लाल या पीले रंग का वस्त्र बिछाकर ये पूजन कर लीजिए, या आप चौकी भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हमने राम दरबार को स्थापित कर लिया है। सुपारी से बने हुए गणेश जी हमने विराजमान करे हैं। आप चाहे तो गणेश जी की मूर्ति या फोटो भी रख सकते हैं। और जब भी श्री रामचंद्र जी का पूजन करें, हनुमान जी को आप जरूर विराजमान करें। तो यहाँ पर हमने संपूर्ण राम दरबार स्थापित किया है, साथ में गणेश जी को विराजमान कर लिया है। अब हम पूजा शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जल के छींटे लगाकर शुद्धिकरण कर लेंगे, यानी कि भाव रूप में सभी को स्नान करा लेंगे। तो आप अपने घर के मंदिर में या चौकी पर जहां पर भी पूजा करें, पहले जल के छींटे लगा लें। उसके बाद हम दिया जलाएंगे। पूजा में सबसे पहले दिया जलाया जाता है, क्योंकि दिया हमारी पूजा का साक्षी होता है। और रामचंद्र जी के जन्म दिवस पर जितने हो सके उतने आप दिए जलाएं। आप एक दिए से भी पूजन कर सकते हैं, आप पाँच, सात, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन जितने भी दिए जलाना चाहे उतने दिए आप जला सकते हैं, क्योंकि इस दिन अयोध्या में तो दिवाली की तरह दिए जलाते हैं। आप देखिए, हम तिलक कर देंगे। तो गणेश जी को हमने तिलक कर दिया है, भगवान श्री रामचंद्र जी को, सीता जी को, लक्ष्मण जी को और हनुमान जी को, सभी को हम यहाँ पर तिलक कर देंगे। तिलक करने के बाद सभी को हम वस्त्र स्वरूप कलावा समर्पित कर देंगे। तो गणेश जी को कलावा समर्पित कर दिया है, श्री रामचंद्र जी को, सीता जी को, लक्ष्मण जी को, हनुमान जी को, सभी को वस्त्र स्वरूप कलावा समर्पित करेंगे। अगर आपके पास जनेऊ है तो आप सभी को जनेऊ समर्पित कर दीजिए। सीता माता को आप चुनरी समर्पित कर दीजिए। अगर चुनरी और जनेऊ नहीं है तो आप कलावा समर्पित कर सकते हैं। इसके साथ ही हम फूल समर्पित करेंगे, तो जो भी फूल आपके पास हो आप वो फूल समर्पित कर दीजिए। इसके बाद हम जल समर्पित कर देंगे, तो पूजा में आप जल जरूर समर्पित करें। और फिर हमें भोग समर्पित करना है। तो देखिए, भोग के लिए आप कोई भी मिठाई ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर पेठे की मिठाई का भोग समर्पित किया है, साथ ही केले का भोग समर्पित किया है। तो आप कोई भी ऋतु फल का भोग समर्पित कर सकते हैं। जो भी ऋतु फल अवेलेबल है उसका आप भोग चढ़ा दीजिए। देखिए, भोग में आप प्रेम पूर्वक जो भी चढ़ाएंगे भगवान उसी को स्वीकार करेंगे। साथ ही रामनवमी है और नवमी के दिन तो हम हलवा पूरी चने का भोग बनाते ही हैं, तो आप भगवान श्री रामचंद्र जी, गणेश जी और हनुमान जी सभी को ये भोग समर्पित करें। भोग समर्पित करने के बाद फिर हम रामायण का पाठ करते हैं। हो सके तो आप रामायण का पाठ जरूर करें, और अगर रामायण का पाठ ना कर पाए तो भगवान श्री रामचंद्र जी की कथा आप जरूर सुने। पाठ करने के बाद, कथा सुनने के बाद फिर हम आरती करेंगे। तो देखिए, आप चाहें तो जो दिया आपने जलाया है आप उससे आरती कर सकते हैं, या आप चाहें तो आप कपूर से भी आरती कर सकते हैं। यहाँ पर हमने जो दिया जलाया है हम उसी से आरती करेंगे, क्योंकि मैं आपको पूजा की बहुत ही सरल विधि बता रही हूँ।
बहुत ही प्रेम पूर्वक हम यहाँ पर पहले गणेश जी की आरती करेंगे, फिर भगवान श्री रामचंद्र जी की आरती करेंगे। आरती करने के बाद हाथ जोड़कर पूजा में रही कमियों के लिए क्षमा याचना करेंगे और अपनी मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए भगवान श्री रामचंद्र जी से प्रार्थना करेंगे। तो इस तरह से हमें रामनवमी का पूजन करना है। भगवान श्री रामचंद्र जी बहुत ही सरल हैं, थोड़े से प्रयास से ही प्रसन्न होकर मनोवांछित फल देते हैं। तो रामनवमी के दिन आप भी बहुत ही सरल विधि से भगवान श्री रामचंद्र जी का पूजन कर सकते हैं। और रामचंद्र जी का जब भी आप पूजन करें तो हनुमान जी का पूजन आप जरूर जरूर करें, क्योंकि भगवान श्री रामचंद्र जी को सबसे ज्यादा प्रिय हनुमान जी हैं और हनुमान जी ही हैं जो आपकी प्रार्थना को भगवान रामचंद्र जी तक पहुंचाते हैं। रामनवमी के पूजन के लिए आपको बहुत ज्यादा सामग्री की या बहुत ज्यादा तामझाम की जरूरत नहीं होती है। आप घर के मंदिर में ही बहुत आसानी से श्री रामचंद्र जी का ये पूजन कर सकते हैं। और हाँ, अगर आपके पास रामायण है तो जब आप पूजा करें तो रामायण को भी यहाँ पर जरूर जरूर रखें, क्योंकि रामायण का पूजन भी बहुत ही शुभ माना जाता है। और हो सके तो इस दिन आप रामायण का पाठ जरूर करें। रामायण नहीं है तो कोई बात नहीं, मोबाइल में भी आप रामायण का पाठ चलाकर रामायण का पाठ सुन सकते हैं, बहुत ही शुभ रहता है। मैं राम पर कहूँ मेरी हिम्मत नहीं है कुछ, तुलसी ने वाल्मीकि ने छोड़ा नहीं है कुछ। राम नाम की महिमा अपरंपार है। पापी से पापी प्राणी भी राम नाम जपकर मोक्ष को प्राप्त कर लेता है। तो राम का नाम जपते रहें। फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय सिया राम, राधे राधे।